हेलो हिमाचल वासियों, क्या हाल है? आइए जानते हैं हिमाचल प्रदेश की बड़ी खबर और आज शाम तक के हिमाचल की मुख्य समाचार पर नजर डालते हैं। इससे पहले आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हिमाचल में पंद्रह फीसदी बढ़ा टोल, अधिसूचना जारी, इस साल एक सौ बत्तीस करोड़ रुपये कमाएगी प्रदेश सरकार। जी हिमाचल प्रदेश में पंद्रह फीसदी टोल बढ़ा दिया गया है। प्रदेश सरकार ने शनिवार देर शाम को इसकी अधिसूचना भी जारी कर दी है। वहीं प्रदेश सरकार इस टोल बैरियर से एक सौ बत्तीस करोड़ रुपये कमाएगी। वहीं राज्य कर एवं आबकारी विभाग के प्रधान सचिव ने इस बारे में आदेश जारी किए हैं। वहीं टोल टैक्स में आठ से पंद्रह प्रतिशत की बढ़ोतरी की गई है। बता दें कि टोल बैरियर के लिए छोटे वाहनों से लेकर बड़े मालवाहक वाहनों के लिए सौ रुपये से छह सौ रुपये तक की दरें तय की गई है। इसके अलावा मोटर वाहन अधिनियम के तहत पंजीकृत वाहनों के लिए तीस रुपये से लेकर एक सौ चालीस रुपये की दरें तय की गई है। प्रदेश में सैलानियों का आंकड़ा 150 लाख के पार, कोरोना की मार से बाहर निकलने लगा पर्यटन उद्योग। जी हां, प्रदेश में पहुंचने वाले सैलानियों के ग्राफ में फिर से बढ़ोतरी होने लगी है और कोरोना की मार से ग्रसित पर्यटन उद्योग से जुड़े लोगों ने राहत की सांस ली है। वे बता दें कि दो हज़ार बाईस-तेईस में दिसंबर तक ही प्रदेश पहुंचे सैलानियों का आंकड़ा 150 लाख से ज्यादा पर रहा है। वहीं दो हज़ार सत्रह में रिकॉर्ड एक सौ छियानवे लाख रहा और दो हज़ार उन्नीस में दो सौ बहत्तर लाख टूरिस्ट हिमाचल पहुंचे थे। वहीं दो हज़ार बीस में यह आंकड़ा गिरकर बत्तीस लाख और दो हज़ार इक्कीस में छप्पन लाख रहा था। वहीं बता दें कि कोरोना की पाबंदियों के बीच दो वर्ष नुकसान झेलने वाले पर्यटन उद्योग को एक बार फिर पंख लगने लगे हैं। बता दें कि दो हज़ार सत्रह में देवभूमि में पहली बार सैलानियों का आंकड़ा एक सौ छियानवे लाख रहा था। वहीं दो हज़ार अठारह में प्रदेश पहुंचे पर्यटकों की संख्या एक सौ चौंसठ लाख रही, जो दो हज़ार उन्नीस में कुछ बढ़कर एक सौ बहत्तर लाख तक पहुंची है। पुरानी भर्तियों के लिए तीस दिन में करेंगे व्यवस्था, शिमला पहुंचे युवाओं को सीएम सुक्खू का आश्वासन। जे मांगों को लेकर शिमला पहुंचे बेरोजगार युवाओं को मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने आश्वासन दिया है कि तीस दिन में पुरानी भर्ती की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। वहीं शनिवार को प्रदेश भर से सैकड़ों बेरोजगार युवाओं मांगों को लेकर मुख्यमंत्री से मिलने शिमला पहुंचे थे। बता दें कि बारिश के बीच घंटों इंतजार करने के बाद दोपहर बाद युवाओं ने मुख्यमंत्री से मुलाकात की, जहां मुख्यमंत्री ने युवाओं को आश्वासन दिया कि तीस दिन में पुरानी भर्तियों की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। इसके अलावा नई भर्तियों की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। वहीं मुख्यमंत्री युवाओं को आश्वासन दिया कि भर्तियों के लिए जल्द ही नई व्यवस्था बनाई जाएगी। स्वास्थ्य समिति अनुबंध कर्मचारी संघ ने मांगी रेगुलर पॉलिसी, चौबीस साल से कर रहे कच्ची नौकरी। जी स्वास्थ्य विभाग में राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत लगभग सत्रह सौ कर्मचारी पिछले चौबीस वर्षों से कार्य कर रहे हैं, लेकिन आज तक किसी भी सरकार द्वारा इन कर्मचारियों के लिए नियमितीकरण की कोई स्थानीय नीति नहीं बनाई गई है। वहीं राज्य स्वास्थ्य समिति अनुबंध कर्मचारी संघ का एक प्रतिनिधिमंडल शनिवार को कांग्रेस के पूर्व विधायक सतपाल रायजादा से मिला। इस दौरान प्रतिनिधिमंडल ने उन्हें बताया कि हिमाचल प्रदेश को टीबी उन्मूलन के लिए देश भर में लगातार तीसरी बार प्रथम पुरस्कार मिला है। लोन से कर्ज चुकाएगी प्रदेश सरकार, वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में ग्यारह हजार आठ सौ चालीस करोड़। जी हिमाचल प्रदेश खराब आर्थिक स्थिति के कारण ऐसे दुष्चक्र में फंस गया है कि पुराना लोन चुकाने के लिए भी लोन की लेना लोन ही लेना पड़ रहा है। वहीं विधानसभा में पेश किए गए वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस के बजट में दिखाए गए आंकड़ों के अनुसार सुखविंदर सिंह सुक्खू की सरकार को अगले साल ग्यारह हजार आठ सौ चालीस करोड़ रुपये का लोन लेना पड़ेगा। इसी अवधि में राज्य सरकार को ग्यारह हजार अड़सठ करोड़ रुपये पुराने लोन की किस्त और ब्याज पर चुकाने होंगे। वहीं बता दें कि व्यवस्था परिवर्तन के इस बजट से पहले नई सरकार ने राज्य का राजस्व बढ़ाने को लेकर कुछ कदम उठाए हैं।
हिमाचल उत्तराखंड सीमा पर बड़ा हादसा, टोंस नदी में समाई कार, चार लोगों की मौके पर मौत। जी हिमाचल उत्तराखंड सीमा पर बड़ा सड़क हादसा पेश आया है। यहाँ कवानू मिनस मार्ग पर सुबह एक कार अनियंत्रित होकर टोंस नदी में जा गिरी। हादसे में कार सवार चार लोगों की मौके पर मौत हो गई। घटना की जानकारी लगते ही स्थानीय लोगों ने मौके पर पहुंचकर शवों को खाई से बाहर निकाला और पुलिस को घटना के संबंध में जानकारी दी। अमृतपाल के खिलाफ बड़ा एक्शन, अठहत्तर साथी गिरफ्तार, खालिस्तान समर्थक खुद मौके से फरार। जी पंजाब पुलिस ने खालिस्तान समर्थकों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई करते हुए शनिवार को बारिश पंजाब दे के अध्यक्ष एवं खालिस्तान समर्थक अमृतपाल सिंह के लगभग अठहत्तर साथियों को गिरफ्तार कर लिया। वहीं अमृतपाल सिंह को भी हिरासत में ले लिए जाने की अपरिष्ट सूचना है। वहीं हालांकि पंजाब पुलिस ने उसे फरार बताया है। अमृतपाल के गांव अमृतसर के जल्लूपुर को चार घंटे तक पूरी तरह घेर लिया गया और पूरी तलाश ली गई। विवादित भर्ती रिकॉर्ड नहीं लेगा लोक सेवा आयोग, कहा नया रिटर्न टेस्ट करवाकर भर्ती करने का ही विकल्प। जी लोक सेवा आयोग ने हमीरपुर कर्मचारी चयन आयोग के भंग होने के बाद ग्रुप सी यानी क्लास थ्री की भर्तियों को लेने के लिए हामी भर दी है। आयोग ने लिखित में राज्य सरकार को इसकी सूचना दे दी है। हालांकि इसमें यह भी लिखा गया है कि इसके लिए आयोग को अतिरिक्त संसाधनों और स्टाफ की जरूरत होगी और इस बारे में सरकार को प्रस्ताव अलग से भेजा जाएगा। वहीं आयोग से आए जवाब के आधार पर अब राज्य सरकार रेगुलेशन में बदलाव करेगी। यह संशोधन कैबिनेट के जरिए होगा। इसमें क्लास थ्री के पदों को भी लोक सेवा आयोग के दायरे में लाया जाएगा। इसके बाद ही पब्लिक सर्विस कमीशन यह भर्तियां कर पाएगा। लेकिन लोक सेवा आयोग ने राज्य सरकार को यह स्पष्ट कर दिया है कि वह हमीरपुर कर्मचारी चयन आयोग में विवादित भर्ती रिकॉर्ड को नहीं लेगा, न ही इन परीक्षाओं का रिजल्ट घोषित करेगा। अप्रैल से पहले शुरू न करें नया शैक्षणिक सत्र, सीबीएसई की मान्यता प्राप्त स्कूलों को नसीहत। जी central board of secondary education यानी सीबीएसई ने विद्यार्थियों को हितों को देखते हुए ऐतिहासिक फैसला लिया गया है। सीबीएसई ने अपने सभी मान्यता प्राप्त स्कूलों से नए शैक्षणिक सत्र की शुरुआत पहली अप्रैल से करने के लिए कहा है। वहीं सीबीएसई ने सभी स्कूल हेड को पहली अप्रैल से इकतीस मार्च तक शैक्षणिक सत्र का सख्ती से पालन करने को कहा है। साथ ही बोर्ड ने अपने सभी मान्यता प्राप्त स्कूलों को पहली अप्रैल से पहले नया सत्र शुरू करने से बचने की नसीहत दी है। इसके लिए केंद्रीय शिक्षा बोर्ड के सचिव अनुराग त्रिपाठी द्वारा आदेश जारी कर दिए गए हैं। पंजाब में सोमवार दोपहर तक बंद रहेगी इंटरनेट सेवाएं, बढ़ते तनाव के बीच सरकार ने लिया फैसला। जे पंजाब सरकार ने 20 मार्च दोपहर 12 बजे तक इंटरनेट सेवाएं बंद रखने का फैसला किया है। पंजाब के गृह विभाग की ओर से जारी नोटिफिकेशन के अनुसार राज्य में एक समुदाय की ओर से सोशल मीडिया पर फैलाई जा रही गलत जानकारी और राज्यवासियों की सुरक्षा के मद्देनजर यह फैसला लिया है। हिमाचल में 22 तक खराब रहेगा मौसम, शिमला में बारिश के साथ पड़े ओले, किसान और बागवान परेशान, टूरिस्ट उठा रहे मौसम का लुत्फ। जय हिमाचल प्रदेश के मौसम ने एक बार फिर करवट बदली है। इससे प्रदेश में ठंड भी ज़्यादा हो गई है। आज सुबह से ही शिमला में बादल छाए हुए थे। दोपहर बाद पहले बारिश और फिर ओलावृष्टि हुई। वहीं शिमला को छोड़कर बाकी जिलों में अच्छी धूप खिली हुई है। वहीं बिलासपुर, सोलन, हमीरपुर, कुल्लू, लाहौल स्पीति, किन्नौर में मौसम साफ बना हुआ है।
पंजाब के कई इलाकों में धारा 144 लगने के बाद हिमाचल की सीमाएं सील, डीजीपी ने खुद संभाला मोर्चा। जी हथियारों से लैस अमृतपाल सिंह के करीब छह साथियों की गिरफ्तारी के बाद पंजाब के कई इलाकों में सुरक्षा की दृष्टि से धारा 144 लागू करने के बाद हिमाचल के सीमावर्ती इलाकों का जायजा लेने के लिए डीजीपी संजय कुंडू ने स्वयं लाव लश्कर के साथ बॉर्डर पर मोर्चा संभाल लिया है। उन्होंने बिलासपुर से लेकर नालागढ़ तक पंजाब के क्षेत्र के साथ लगते सीमावर्ती इलाकों का जायजा लिया और पंजाब सीमा से सटे पुलिस जिलों के मुखियों को आदेश जारी कर दिए हैं। हिमाचल में कोरोना के 36 नए पॉजिटिव मामले, 170 हुए एक्टिव केस। जी हिमाचल प्रदेश में कोरोना के मामले अब बढ़ते ही जा रहे हैं। शनिवार को प्रदेश में 36 नए मामलों के साथ कोरोना के एक्टिव केसों की संख्या बढ़कर 170 हो गई है। इससे पहले शुक्रवार को भी कोरोना के 16 मामले सामने आए थे। वहीं बता दें कि शनिवार को प्रदेश भर के अस्पतालों में छह सौ बावन सैंपलों की जांच की गई थी। चलिए मैं चलते हैं आज की आखिरी खबर। अनियंत्रित होकर 150 फीट गहरी खाई में गिरी पिकअप, एक युवक की मौत, एक अन्य घायल। जिया सुंदरनगर उपमंडल के घाघनू क्षेत्र के चलोनी सलवान संपर्क मार्ग पर एक पिकअप गाड़ी में अनियंत्रित होकर 150 फीट गहरी खाई में जा गिरी। हादसे में पिकअप सवार एक युवक की मौके पर मौत हो गई, जबकि एक अन्य घायल हुआ है। वहीं मृतक की पहचान देशराज पुत्र साधुराम निवासी गांव चोरट डाकघर घाघनू के तौर पर हुई है, जबकि हादसे में घायल हुए चालक राजेश कुमार का सिविल अस्पताल सुंदरनगर में इलाज जारी है। वहीं बता दें कि सूचना मिलते ही पुलिस ने मौके पर पहुंचकर घटना के संबंध में मामला दर्ज कर छानबीन शुरू कर दी है। दोस्तों, शाम की खबरों का सिलसिला समाप्त होता है। अगर जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।